गुड़मोनी बच्चों वीडियो का कंटेंट है पर्मूटेशन कॉंबिनेशन से एक्सरसाइज 7.8 हैलिमेंट बुक से और भई एक्सरसाइज बड़ी मज़ेदार है अप्लिकेशन प्रोब्लम है ये ठीक है ना सारे की सारी एक्सरसाइज में अप्लिकेशन बेज़ प्रोब्लम है यानिकि पर्मूटेशन कॉंबिनेशन के मिक्स क्यूशन है बच्चों अब तक जो एक्सरसाइज आपने की थी उसमें क्या था कि जैसे कोई एक्सरसाइज पर्मूटेशन किया गई कोई कॉंब नेशन लगेगा तो ठीक है स्टार्ट करते हैं बच्चो स्टेटमेंट मैं आपको दिखा रहता हूं पहले तो बेटा इस स्टेटमेंट देख लीजिए आप फर्स्ट क्विशन है जैसे और ठीक ऐसे स्टेटमेंट थर्ड, फोर्थ, फिप्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ और भाई टैन यह स्टेटमेंट चेक कर लीजिए आप पड़ लीजिए इनको एक बार पोज करके वीडियो को फिर स्टार्ट करते हैं यहनिके इसमें 11 क्यूशन है बच्चो देखो देख सकते हो आप पोज करके एलिमेंट बुक है यह तो 11 क्यूशन को स्वोल करते हैं वह हम पहले ठीक है ना तो वीडियो पोज करके बेटा स्टेटमेंट चैक कर सकते हो आप तो चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्यूशन और उन मेंसे 5 को आपने स्लेक्ट करना है तो देरपोर इस का इन वीड़न इस तैन सी 5 इस तो इसको लेकिंगे इन के पांस ट्रूप पर कर लेजिए और 12345 का प्रोडेक्ट निचे कर दीजिए बच्चो कैंसल वेंसल आप करें सकते स्कोर ठीक है ना 339 और 42 जाये मल्टिप्लाइ कर लेजिए बच्चो आज रा जायेगा 7 6 जा 42 42 इंटो 6 6 2 जा 12 6 4 जा 24 प्लस 125 यानके 250 तो वेज ठीक है बच्चो फर्स्ट पिशन सेकेंड है वेई है हाँ मैं डिफ्रेंट काइंड वरिटेंट टिकर्स मस्ट बी प्रेपेड फोर एवेड़ वेड़े लाइन विच सिस्टीन स्टेशन जाने और आने की 16 स्टेशन है तो 16 सी टू यानके इसट कोई दो स्लैक्ट कर सकते हैं जैसे देखो ये पर जाना है हमने और फिर वगपीस आना है जैसे यहां से यह पर गए और फिर वगपीस आए तो 16 सीटितुन स्टेशन कोई बीडोस रैट कर सकते हैं आंसर आजाएगा आपका 16 इंटू 15 और 1 इंटू 2 यानिके 1 टूंटी बेज यह सेकेंड क्यूशन था बच्छों थार्ड क्यूशन देख लिए थार्ड है इन हाव मैंनी बेज करने पार्टी ओफ फॉर भी स्लेक्टिड आउट ओफ नाइन टोटल है बच्छों 9 स्टुडें और यहां पर है वन मस्ट बी एक्स्क्लूदीड तो बच्छों अगर कोई रेस्टिक्शन नहीं होता इसमें तो आंसर होता आपका 9C4 यानिके 9 में से 4 वो स्लेक्ट करना विदाव डैनी रेस्टिक्शन अब इसमें डाल दिया कि एक को स्लेक्ट करना बहुत कंपलसरी है बहुत कंपलसर है इस बात में कि एक को स्लेक्ट करना है जरूर तो पहले क्या है 9 में से एक बंदे को पहले गुला लेंगे उसको स्लेक्ट कर लेंगे तो बाकी बच्छिए आपके पास 8 और 8 में से बंदे स्लेक्ट हो तो 9 में से बाहर बुला लिए अपने अपने कर लिया वो तो 9 में से एक गया आट में से तीन करने आपने याणके 8 सी 3 आंसर आजएगा आपका 8 7 6 यानिके 56 अथिक है ना और नेट्स्ट टाइम क्या है सेकेंड पार्ट में वन मस्ट भी एक्स्क्लूड एंगे एक को बगा देना वह से नो में से एक बन्दे को बगा देंगे और बच्चे वे आठ में से चार स्लेक्ट करेंगे यांकि 8C4 आंसर आजाएगा 8, 7, 6, 5 और नीचे आजाएगा 1, 2, 3, 4 कैंसल करेंगे बैए 8 से कैंसल हो गया 3, 2, 0, 6 हो गया 5, 2, 0, 10, 7, 0, 70 इसके बेज हो जाएंगे बच्चो 70 नेस्ट बच्चो फिट क्योशन आगया बई 12 परसन मीट इने रूम एंड इसे एक हैंड स्विग ओल दादर्स फांदार नम्बर ओफ हैंड सेख तो टोटल परसन बच्चो 12 और कोई भी दो परसन अगर हैंड सेख करेंगे तो एक हैंड सेख होगा यांगे दो बंदो से एक होगा तो 12 से कितना होजेगा 12 सेट 12 तो टोटल के दो मेंगे एक हैंड से होता है तो आज से आज लेगा आपका 12 इंटो 11 और 1 इंटो 2 यांदि कि 66 66 हैंड सेख हो जाएगे बच्चो ठीक है ना तो 6 कुशन है इन हाव मैनी वेज फोर इडेंटिकल वाइड बाल्स वाइड बोल है आपकी 4 और जाएड खे ईडेंटिकल ब्लैक बोल ब्लैक बोल है आपकी 6 be arranged in a row so that no white balls are together कोई भी white ball एकटी ना है वई ऐसे arrange करनी है एक line में कि कोई भी दो white ball एकटी ना है तो पहले क्या करेंगे हम black को arrange कर देंगे वई 6 black 1 2 3 4 5 6 246 तो इन 6 black को arrange करने का तरीका बच्चों के वन बन ऐसा क्यों देखो सारी identical है एक दूसरे से बिल्कुल सेम है अगर मैं जैसे आपने अभी अभी ये देख्या अब फोड़ी देर आप देखना बंद करें तो उतनी देर में मैंने इन दोनों को replace कर गए इसको याँ इसको याँ पर तो आपको क्या ये दूसरा बे दिखाई देगा और अलगरेंचमेंट की दिखाई देगा ना वो अइडेंटीकल बोल है सारी तो इन सभी का तरीका क्या हो गया है यह की हो गया अब इनके बीच में एक एक वाइट बोन का स्पेस बच गया यह ठीक है ना तो हमने क्या करना है यह प्लेस हो गए आपके पास 6 6 में से कोई 4 प्लेस लैट करके वाइट बोन डाल देगी हो आपर तो 6C4 यानिकि आज एगा 6C2 भी लिख सकते हो 6-4 करके 6 into 5 और 1 into 2 तो आपका अंसर आजाना चाहिए यहां पर 15 साथ साथ मैं चेक करता चलता हूं आंसर जिक्स क्यूशन ठीक है ना तो 6 क्यूशन है भई बच्चो देखो यहां पर मैंने यह बताया आपको कि प्लेस इस कितने होगे 6 जब की हो गई कितने 7 2 4 6 और 7 क्योंकि यह ज्यादा प्लेस होगा ना चूर यहां से स्टार्ट हो गया यहां पर खतम हो गया तो आंसर क्या गया 7 C 4 यहां कि 7 C 3 लिख सकते ओपिस को और यह आजेगा 7 6 5 और 1 2 3 तो यह कैंसल ओकर 35 आपका आंसर जाएगा ठीक है ना नेक्स्ट कूशन है 7 तो 7 है बई इन हाव मैं अने वेज कैन वी स्लेक्ट किर्केट 17 प्लेस है टोटल प्लेस है मैं टोटल प्लेस है वही 17 है 11 स्लेक परनेश में से और 5 प्लेस के लिख तो टोटल 17 में से 12 तो है आपकर बैटमें 12 है बैट्समें और 5 है बोलर 5 बोलर है और ठीक है ना और 12 बैट्समें है तो करना क्या है कि दो एक्जेक्ट दो बोलर लेने जरूरी है बच्चो यानि कि टीम में क्या है टोटल 11 लेक्ट करें तो दो तो बोलर लेने जरूरी है बई और इसका मतलब क्या है नाइन क्या रे सब्सक्राइब थर संभाट प्लै चाहिए तो इसका मदलब इसका यूदा भी है। पॉलिंग तो यह तो यानि कि बारा ब्लैट क्या सब्सक्राइब कर सकते हैं अर इसका मतलब मैं तो यानि सिर्वरओं लाइब में कर देंगे बोलर्स चैन बीचलेट आउट वालर सिंग फईवड फईवड टूसे नाइट ट्री आप लेक्ति वेटेट रहां करने के लिए और फईवड इसलेटियर गोर कि टैनों फ्ईट्री यह तर्मेट वहां तर्म सब्सक्राइब यह कैंसर होगा है 6-12, यह 22, 0 और एक और 0 यह निके 2200 नमब्रों वेज हो जाएगे आपके पास ऐसा करने के लिए ठीक है ना नेक्स बच्छो 8th क्यूशन, ए फादर भी एच चिल्डरन टेक्स त्री अके ताइम तु दाजू, चिल्डरन है गई बच्छो, 8, टेकिं एट अके ताइम थ्री, As often as he can without taking the same three children together more than once, यानि के एक साथ तीन बच्छों को दुबारा ने ले जाएगा, या कि मानलो A, B, C एक बार चले गए, तो दुबारा A, B, C कभी नी जाएंगे, A एट जाएगा, तो B, C और किसी तीसरे के साथ चले जाएंगे, या फिर B एट जाएगा, तो A और C किसी तीसरे के साथ चले जाएंगे, या C एट गया वहां से, तो A और B किसी तीसरे के साथ चले जाएंगे, या कि तीनों बच्छे दुबारा हट्टे नहीं होंगे, जू तीन तीन के जितने भी ग्रूप बनेंगे आठ में से उतनी बार उनों का फादर जाएगा तो आ जाएगा 56 एट इंटू सेवन इंटू सेख्स और 123 कैंसर कर दिया हमने यह और 56 आ ठीक है ना उसके बाद है कि परते एक बच्चा कितनी बार जाएगा तो गई बच्चा कितनी जाएगा आठ में से यह बच्चे को मैंने बाहर लिया तो बच्चे अठ बच्छे आठ目 जितने दोंके baru साब बनेंगे उनके साथ A सामिल हो जाएगा यह यह नब बच्चा इतनी बार जाएगा जैसे e ko अलग निया मैंने तो बच्चे कितने आठ ने से दोडों के जितने गुरूब बनेंगे दो तो बच्चे और जाएगा उस गूरूब में 30 सामिलो जाएंगे तीन तीन के ट्रेप्लेट बन जाएंगे उनके साथ एजाएगा यानिके एट इन्टु सेवन और वन इंटु तो यह आजाएगा वैट टूट्टीएट तो परते एक बच्चा जो है 28 टाइम जाएगा और उनका फादर जो है वो जाएगा 56 टाइम्स कुछ ने बच्चो एट ठीक है ना ये गरबड़ कर दे वही आठ ही बच्चे थे ना तो एक बच्चा अलग हो गया तो साथ बच्च गये ना मैं नाइन समझ गया आपर यानिके एक बच्चा एक अलग कर लिया मैंने तो आठ में से एक बच्चा गया तो साथ बच्च गये अब साथ में से जितने दोतों के गरूप बनेंगे बच्चो तरी बार ए उनके साथ जाएगा यानिके 21 टाइम्स ठीक है ना नेक्स्ट क्यूशन है वही नाइथ क्यूशन एक वमेटी इस तो बीकन्सिस्ट ओपोर मैं इंद थ्री वोमें इस आपनी अपने लेने हैं फोर मैं और एक हुआ व्यों मैं से लेने हैं आपने ट्रीव व्यों मैं यह स्केटमेंट में साथ साथ डिखेया हम अब अबसद के हो साथ मैं में से चालम्हान लेने का यह तरीका हो गया नम्रों बेज्ट और कि अपनी लेंग्वेज रिखनी है 4-man can be selected out of 7-man in 7-4 ways 3-woman can be selected out of 5-man in 5-3 ways and total number of ways 7-6-5-4 and 1-2-3-4 और भाई 5-3 तो आप जानते उड़े नहीं होता है यह इसे और यह थानस पाइब और लास्ट में 0 थरी 50 बेज हो जाएंगे बच्चों एक यह क्यों सद्धा आपका 9 ठीक है ना अब 10 करते हैं देखो most important question देखो इसमें बच्चे एक सर्गल दिया करते हैं a committee is to of 8 is to be selected out of 6 male and 8 female male है वही बच्चों यहाँ पर 6 और female है यहाँ पर 8 और select कितने करने हैं हमने 8 ही select करने हैं इंगे से और ऐसे select करने हैं कि male may not be outnumbered male की जो संख्या है female की संख्या से कम ना हो outnumbered होता है कम होना ठीक है ना outnumbered का मिनिंग क्या है कम होना संख्या में कम होना तो इसने कहा है कि outnumbered ना हो यानकी male जो है female से कम ना select कि जाए बराबर select कि जाए या ज्यादा तो बराबर सेलेक्ट करेंगे तो 6C4, 8C4, टोटल 8 का नामने, या फिर क्या होगा, या के लिए प्लस लगता है, मेल 5 सेलेक्ट कर लेंगे और फिमेल सेलेक्ट कर लेंगे 3, या फिर क्या होगा, मेल 6 के 6 सेलेक्ट हो जाएंगे और फिमेल कितनी हो जाएंगे 2, टोटल 8 करना या फिर मेल सेवनहें ऊज्य होजाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता और कियो शोयांने मैं मैंने कई 7प से और 6 भ। हो सकते हैं तो 6C4 हो जाएगा बच्चो 6, 6C2 लिख सकते हैं इसको 6 x 5, 1 x 2 कर दिया मैं 8C4 अभी अभी काल्कुलेट किया था हमने 8C4 की बजहार ने काल्कुलेट किया था वही 7C4 तो 8C4 हो जाएगा 8, 7, 6, 5, 1, 2, 3, 4 और 6C5 हो जाएगा बच्चो 6, 8C3 हो जाएगा 8, 7, 6 और 1, 2, 3 और 6C6 हो जाएगा 1 और 8C2 हो जाएगा 8 x 7 और 1 x 2 तो वही कैल्कुलेट कर लेते हैं यह से कैंसल हो जाएगा 15 और 4, 2, 8 और 3, 2, 6 और 5, 2, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10 प्लस 3, 2, 6 कैंसल हो जाएगा 56 x 6 बजाएगा आपर प्लस 2, 4, 10, 10, 10 तो यह हो गया वही 15 से आपलन जिरो 5 प्लस 6, 6 जा 36, 6, 5 जा 30, प्लस 3, 33, और प्लस 28, तो add करेंगे इसको 1050, 3, 3, 6, और 28, 14, 11, प्लस 2, 13, प्लस 1, 14, और 3, प्लस 1, 4, ठीक है न, calculate दुबार कर रहेते, 8, 8 प्लस 2, 10, 10 प्लस 11 भाई, यह हो गया 14, यह हो गया 8, प्लस 2, 10, प्लस 1, 11, और 3, प्लस 1, 4, यानके 14, 14, नमर ओफेज हो जाएगा बच्चो, यह नेक्स्ट बच्चो, बच्चो, बॉइज 9 है कोमेटी में और गर्स है 5, और 7 की कोमेटी अपने स्लेक्ट करनी है, टोटल हो गई 14, 7 लेने में से, फर्स् और 9 में से 5 लड़केश लेक्ट करने करें क्योंकि टोटल 7 बढ़ाना आपने, तो 5C2 हो जाएगा 10, और 9C5 कोम करेंगे ब्रेक, 9, 8, 7, 6, 5, 2, 4, 5, और निच्चा जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है न, तो देखो 5 से 5 कैंसल हो जाएगा, 3, 2, 6 कैंसल हो गया, 4, 2, 8 कैंसल हो ग 12, 60, बेज, आगे है कि कम से कम दो लड़किया सेलेक्ट हो कर, तो कम से कम दो लड़कियों का मिनिग है, 2 या 2 से ज्यादा हो, 9C5, प्लस 5C3, 9C4, टोटल 7 सेलेक्ट करनी है न, उसके बाद 5C5, 5C4 आएगा, और 9C3, प्लस 5C5, और 9C2, ज्यादा से ज्यादा 5 लड़किया लड़कियों कर सकते हो, एट लिस्टो करनी कम से कम दो, दो या फिर तीन, फिर ये चार, फिर या फिर फाइब, तो इसको कल्कुलेट कर लीजिए, ये तो 12, 60 आया ही है और 5C3 हो जाएगा, 10 और 9C4 को ब्रेक रहेंगे, 9, 8, 7, 6, 1, 2, 3, 4, तो भई, 4, 2, जा 8 हो गया, 3, 2 जा 6 हो गया, प्लस 5C4 होता है, बच्चो 5, 9C3 को कल्कुलेट करेंगे, 9, 8, 7, और 1, 2, 3, ठीक है न, 3, 3, जा 9 हो गया, 2, 4, जा 8 हो गया, प्लस 5C5 हो जाएगा, 1, 9C2 हो जाएगा, 9 इंटू 8 और 1 इंटू 2, ठीक है न, तो ये आजिया का 12, 60, प्लस इसको कल्कुलेट करे हो जाएगे, तो 17 टू जा, 14, 14 आइजा, 126, इंटू 10, ये सेम टू सेम कैसे आ गया, 9C4 और 9C5 सेम टू सेम यह आएगा, प्लस, ये कल्कुलेट हो गया, ये कल्कुलेट हो गया, ये करते हैं, ये आजाएगा, 7, 12, 3, 4, 3, जा 12, 12, 7, जा 8, 4, 84, 84 हो गया, और 5 से और मंटिप्लाइ कर लेते हैं, इसकी, 5, 2, 5, 4, 20, 5, 8, 40, प्लस, 2, 42, ठीक है न, और फिर प्लस में, ये कल्कुलेट हो गया, ये आपर हो गया, 36, तो इंको एड कर लेते हैं, बही बच्चो, ये आज एगा, 0, 2, 6, 12, 2, 4, 4, प्लस, 1, 5, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 12, 60 का डबल कर दिया मैंने, और ये इस मेंट कर देता हूं, ये हो गया, आपका 6, 5, और 4, यानिके 6, 7, 9, और 2, आंसर चेक कर लेते हैं, बच्चो, 10th क्यूशन है ये आपका, 11th, 12, 60, और 2, 9, 7, 6, ठीक है बच्चो, नेक्स्ट की स्टेटमेंट देखा देता हूं, आपको स्टेटमेंट देख सकते हैं, बच्चो, 12th की स्टेटमेंट बटा है, in an examination, your candidate is required to pass in 4 different subjects, in how many ways can he fail, 13 की स्टेटमेंट देख लीजिए, उसके बाद 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, ठीक है न, और आंसर की दिखा देता हूं, साथ साथ, 23 तक के ये आंसर है, बच्चो, इसमें, कम्प् स्टेट, देख लीजिए, आंसर मैच करवा लीजिए, अपने साथ साथ, ये है बटा स्टेटमेंट, पोज बटन दबा कर आप देख सकते हैं, ठीक है न, 12 से लेकर, और 23 तक, ये देखिए, 12 से लेकर, और 23 तक की स्टेटमेंट, तो 12th कुशन स्टार्ट करते हैं, देख ल बच्चो, 12 क्यूशन है, किसी कंडिट को 4 डिफरेंट सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी है, तो वो कितनी तरीकों से फेल हो सकता है, तो ऐसा बच्चो, चार में से एक सब्जेक्ट में फेल हो जाए, तो फेल, या फिर चार में से दो में फेल हो जाए, तो फेल, चार म में तो फिलत दा ठीक है ना यह तो एक सबजेक्ट में दो बहुत एंतो बैट जाएगा तोnow में खेला कुम्हें पिलों लाई तो भी सिल देगा टिनों में फिल भी टारबा भी ira तो फॉर सी वन होता है वो और पॉर सीटू जाएगा सिक्स एनके फॉर इंटू थी वन इंटू टू इस हो गया फॉर सी वो जाएगा पंट एन प्लस पाइफ 15 तो ट्वेल्थ का अंसर आजाएगा आपका 15 कि है ना ना नेक्स्ट स्यूंट थरोटी 3 में क्या रोटी का ओव पार्ट 1 पार्ट 2 आरे टी से च्यार्ट क्यूंट यह हो गया और आठ में से च्यार्ट करने का यह हो गया ठीक है यह में और और ब्लस बच्छों किसी आदमी के पास शेफ रेंड है वो इनको इन्वाइट करना चाहता है अपने बड़े पर in how many ways he invite one or more for them to dinner एक या एक से ज़्यादा को कितने त्रिकों से invite कर सकता है तो भेज 6C1 एक को invite कर सकता है, दो को कर सकता है, तीन को कर सकता है च्यार को invite कर सकता है, पांच को invite कर सकता है, या फिर 6 को invite कर सकता है यह लगता है बच्चों बीच में इसे लिए क्या आगा है प्लस तो 61 हो जाएगा 6, 62 हो जाएगा 15, 63 हो जाएगा बच्चों, 654 यानिके 20 और 64 वापिस क्या आजाएगा 15, क्योंकि 6-42 यह बिर्खुल सेम टूसेम होगा है 15, 65 आजाएगा 6, 66 आजाएगा 1, तो यह आगा 21, 21 प्लस 20 यानिके 41 और यह वापिस 21 और प्लस 1, 22 यानिके 3 और 63, तो नम्मरों बेज हो जाएगा बच्चों 63, ठीक है न, 14 का चला जाएगा 63, नेक्स्ट बच्चों 15 क्यूशन, एब बोक्स कंटेंस 100 रूपीज, नोट 10 रूपीज, नोट 5 रूपीज, नोट 4 दिफ्रेंट कोईंस, हाओ मैने डिफ्रेंट अमांट्स कें बिड़ान फ्रों मीट, यानिके अलग तरकार अमांट कितना इसमें से निकाला आजा सकता है बच्चों, देखो बएगा 7 आपर टोटल अमांट हो गया 7 तरकार अलग तो उसमें से आप डालकर अगर एक निकालेंगे तो बोडिफ्रे मिलेंगे दिफ्रेंट तक में तेफ्रेंट मिलेंगे थिक है ना है डिफ्रेंट कुएंस Mais सब्सक्राइब के साथ मेरे लिए 7 6 1 62 67 इंटू它 थो है निके 21, 7C3 हो जाएगा 28, प्लस 7C4 वाप्पिस ही हा जाएगा 21, 7C5 वाप्पिस, 7C4 बच्चो जाएगा 28, 7C3 और 7C4 के हैं सेम, क्योंकि दोनों का सम क्या है इसके इक्वल, 7C5 इसके इक्वल है जो कि 21 था, और 7C6 है 7, 7C7 है 1, तो 1 प्लस 7, 8 और 8 प्लस 7, 15 ठीक है न, उसके बाद यहां पर है इन दोनों का सम 56 लिख लेता हूं, इसी ताजिता 21 यह है और 21 प्लस 21, 42 लिख लेता हूं, यह जाएगा बच्चो 11, और 11 प्लस 2, 13, 9 प्लस 110, प्लस 1, 11, 11, 13, यहनिके चेक कर लेते हैं, एक बार साथ में से एक अमांट लिखा लें, साथ में से दो, साथ में से 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 का साथ अमांट भी डिफ्रेंट ही मिलेगा, सेवन सी सिक्स आजाएगा, सेवन सेवन सी सेवन आजाएगा बन, इसको एड़ करेंगे एट, एट प्लस 7, 15 और 21 प्लस 21, 42 और यह 56, तो एड़ करेंगे बच्चो, यह होगे, ग्यारा, ग्यारा और दो तेरा, एक असिल होगे, यहांपर, नो रिक दास और ग्यारा, एक सो तेरा वेज हो जाएगे, आंसर चेक कर लेते हैं बच्चो, 15 क्यूशन का अंसर है वही, 177, चीक है न, स्टेडमेंट एड़ एड़ बोक्स कंटेन, 100 रुपीज, नोट, 10 रुपीज, नोट, 5 डिफ्रेंट कोहेंस, 5 डिफ्रेंट कोहेंस, यह कल क्लिक दिया वेसायद हमने, यह 100 रुपीज नोट, 10 रुपीज नोट, 5 रुपीज नोट, और 4 डिफ्रेंट, यह ठीक है बच्चो, how many different amounts can be drawn from it, and 4 different coins, 4 different coins लिख दिया, 5 रुपीज नोट, 10 रुपीज नोट, 100 रुपीज नोट, तो टोटल अमांट हो गया, 7, टोटल 7 तरह के अमांट हो गया हमपर, और उसमें से, how many different amounts can be drawn from it, इसमें से कितने तरह का different amount find out किया जा सकता है, तो बच्चो, थोड़े से space की वजए से साहिए, थोड़े सी calculation में स्टेख हो सकती है, दुबाना से करनेते हैं, देखो, उस बरतन में जो भी, उसमें amount है, जिसमें भी है, अगर एक amount कोई भी हार डाल कर निकलेगा, तो different ही निकलेगा हुई, या 2 amount निकलेंगे, वो भी different नि देखे जक्रीक ठीका ना? 7 c 1 हो जाएगा, 7, 7 c 2 होता, बच्चो, 7 6 1 2 यहने की 21, और बच्चो, 7 c 3 हो जाएगा, 7 6 5, यह 35 होगा, बच्चो, जो मैंने 28 देख रख्या था, ठीक है न, यह भी 35 हो गया, और 7 c 5 कितना हो गया 21, और 7 c 6 कितना हो गया, 7 c 7 कितना हो गया 1, तो है यह हो गया वए Teび Nine योग तो दोन्टी ऐट इअट सेवं करें रच स्लेक्षण करना आप ने चैपोड का और यहीं करना है जैसे और आपने च्याइब लगक 20 निकाल तों वाइट निकालने पड़ेंगे आपने direct अपने 2-5 निकाली आपने तो वाइट निकाने पड़ेगी एक और ये गलत होजेगा क्योंकि रेड कलर भी कम से कम दो ना चाहिए अब रेड कलर भी और वाइट कलर भी रेड कलर तो गया था 5C5 में लेकिन जो वाइट कलर है वो कितना बच गया था एक जो की गलत हो गया अगर रेड की संक्या और कम कर दो मैं 5C1 6C5 ये हो जाएगा वाइट कलर तो इसमें ये बिगर बड़ होगे क्योंकि जो वाइट और रेड कलर है दोनों में कम से कम दो आ जाना चाहिए आपर तो ये हो गया वी बच्चो इसको कैल्कुलेट करवा जेता हूं मैं 5C2 हो जाएगा 10 और 6C4 हो गया बच्चो 6C2 के इकॉल 6C2 वापिस 6C4 के इकॉल आ जाएगा 15 या जाएगा 150 या जाएगा 200 और या जाएगा 75 तो 75 समेंड करेंगे 225 वो जाएगा 200 और एड करेंगे तो या जाएगा 425 ठीक है ना तो वीडिया वीडियो काफी लंबी हो जाएगा बच्चों यहीं पर समाप्त करते हैं इसको नेक्स्ट वीडियो में अगले कुछन अप्रोड कर देते हैं यहां तक आप अच्छे से रिवाइस करो कोई प्रोब्लम हाई तो कोमेंट सेक्शन में लिख सकते हो कर दो